नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको बताऊँगा कि लड़का और लड़की की क्या निशानियाँ होती हैं। पेट का आकार देख करके भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। यह लक्षण ज़्यादातर सच पाए गए हैं। अक्सर जब महिला गर्भवती होती है तो उनके मन में यह विचार होता है कि आने वाली संतान क्या होगी। ज़्यादातर उनको यह टेंशन रहती है जिनके पहले से एक या दो लड़कियाँ हैं कि अब हमें क्या होगा, और दिन रात टेंशन की वजह से उनको नींद नहीं आती। एक चीज़ मैं कहूँगा कि टेंशन आपको नहीं लेनी है, जो भी फल भगवान दें स्वीकार करें। खान पीन पर विशेष रूप से ध्यान रखें। मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि गर्भवती महिलाओं को पहले महीने से लेकर के चौथे महीने तक खान पीन का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। आज मैं आपको कुछ लक्षण बताऊँगा और पहले भी एक वीडियो डाल करके मैंने लक्षणों के बारे में जानकारी दी थी। यह लक्षण जिनके पहले बेटा हो चुके हैं उनके बताए हुए लक्षणों के आधार पर हैं और ज़्यादातर सच बैठे हैं। तो आपको विशेष रूप से खान पीन का ध्यान रखना है। गर्भवती महिलाओं को टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है। अक्सर यह ज़्यादातर टेंशन रहती है कि हमें लड़का होगा या लड़की होगी। नंबर एक, माँ की कोख में लड़का है या लड़की, इस बात को जांचने का सबसे अच्छा तरीका है महिला के पेट का आकार। अगर गर्भवती स्त्री का पेट का निचला हिस्सा फूला हुआ, उभरा हुआ हो तो गर्भ में लड़का होने का संकेत माना जाता है। यानी गर्भवती महिला का जो पेट है, अगर वह नीचे से गोल हो, थोड़ा सा फैला हुआ हो, तो वह लड़का होने की निशानी होती है। दोस्तों, गर्भवती महिला पहले महीने से लेकर के चौथे महीने तक, ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसलिए मैंने स्क्रीन पर दिखा करके वीडियो बना रहा हूँ। अंकुरित ये चीज़ें होती हैं तो कुछ दालें होती हैं, इनको खाना शुरू करें। साथ ही केला, दूध, इनका भी प्रयोग शुरू करें। पहले महीने से कंसीव, पहले महीने जब आप गर्भधारण हो चुका है, कन्फर्म हो चुका है, तब से लेकर के और तीसरा महीना समाप्त होने तक। अगर गर्भवती महिला का पेट का आकार ऊपर को उठा हुआ हो, ध्यान दें, अगर ऊपर को उठा हुआ हो, आगे की तरफ हो, तो वह लड़की होने की निशानी होती है। वहीं गर्भवती महिला का जो पेट है, अगर नीचे की तरफ बढ़ा हुआ हो, आगे की तरफ बढ़ा हुआ हो और फैला हुआ हो, क्योंकि लड़का जो है साइड में रहता है ज्यादातर, तो नीचे के जो पेट का आकार है वह गोल होता है, तो वो लड़के की निशानी होती है। दूसरा, अगर गर्भवती महिला के, वैसे यह 80% सही मिला है, गर्भवती महिला के पेट पर ब्लैक काली गहरी धारी हो तो वह लड़का होने की निशानी होती है। वहीं लड़की के पेट की पोत को यह धारी नहीं होती।
वही अगर महिला के हाथ सुंदर दिखने लगे और हथेली मुलायम हो जाए तो ये लड़की होने का संकेत होता है, क्योंकि माना जाता है लड़कियाँ सौम्यता को बढ़ावा देती हैं, उसके प्रभाव से गर्भवती स्त्री की सुंदरता बढ़ जाती है। नंबर तीन, अगर किसी गर्भवती के गर्भ में लड़का पल रहा है तो औरत के पैर ठंडे और बाल झड़ने लगते हैं। इस दौरान महिला का मूड भी हमेशा बदलता रहता है। इन चीज़ों को ध्यान से गौर करें। ये जो आप पेट का आकार देख रहे हैं, अगर महिला के ये लंबी धारी हो, जो ब्लैक और गहरे रंग की, तो लड़का ही होता है। नंबर चार, जो महिलाएँ गर्भावस्था के दौरान बाईं करवट लेकर सोना पसंद करती हैं तो समझ जाना चाहिए कि आपकी कोख में लड़का है। इस दौरान स्त्री के सिर में भी काफ़ी दर्द रहने लग जाता है। नंबर पाँच, गर्भ में लड़का है या लड़की, इसे जांचने का एक बेहतर तरीका है बेसन सोडा। बेकिंग सोडा, इसके प्रयोग से गर्भवती स्त्री को सुबह उठते ही अपने सबसे पहले यूरिन को किसी बाउल में रख लें। अब इसमें एक चम्मच बेकिंग सोडा डालें। अगर यूरिन में झाग ना निकले तो समझो कोख में आपकी में लड़का है। अगर किसी महिला को खूब पानी पीने के बावजूद पीले रंग की पेशाब होती है तो इसे लड़का होने का संकेत माना जाता है, क्योंकि गर्भ में लड़का लड़की होने पर यूरिन का रंग हल्का गुलाबी व सफ़ेद रहता है। नंबर सात, गर्भावस्था के दौरान अगर महिला को मीठा खाने का मन होता है तो इसे गर्भ में लड़का होने की निशानी माना जाता है। माना जाता है कि कोख में लड़का हो तो महिला को मिठाइयाँ या चॉकलेट खाने का मन करता है, लेकिन यह ज़्यादातर सच नहीं निकला, क्योंकि कई बार जिनको चटपटा जिन्होंने खाया है कई बार उनको भी लड़का हुआ है। नंबर आठ, जिस प्रेग्नेंट औरत को गर्भावस्था के दौरान कम भूख लगती है, खाना खाने का मन नहीं होता, जी में चलता है एवं उल्टियाँ होती हैं, तो समझ जाएँ कि आपके गर्भ में लड़का है। ये जो आप स्क्रैच देख रहे हैं पेट पर, ये लड़का होने की निशानी होती है। अगर महिला के पेट में लड़का है तो उसे जैसे वो खुजाती है तो निशान पड़ जाते हैं। वहीं अगर महिला को भूख कम लगे लेकिन बार बार भूख लगे तो उसे लड़का होने की निशानी माना जाता है। नंबर नौ, जिन महिलाओं के गर्भावस्था में पेट के ऊपर हिस्से में दर्द होता है, इसे लड़की होने का संकेत माना जाता है। कहते हैं कि लड़कियाँ लीवर के पास वाली जगह पर लात मारती हैं, वही लड़का नीचे की साइड को या साइड में लात मारते हैं। नंबर दस, हरकत करना, यानी लड़कियाँ जो है कहते हैं कि तीसरे महीने पर हरकत करने लग जाए, यानी पेट में घूमने लग जाती हैं। वहीं लड़का जो है चौथे या पाँचवें महीने पर पेट में घूमता है। तो इसका भी जो है माना जाता है, ये भी एक प्रकार से पक्की निशानी माना जाता है। और सबसे पक्की जो निशानी है वह है महिला की कमज़ोरी, यानी चेहरे पे कमज़ोरी आए, कील मुहासे आए, सुंदरता ना रहे चेहरे पर, तो आपको समझ जाना चाहिए कि ज़रूर लड़का ही होगा। जिन स्त्रियों के प्रेगनेंसी में मुहासे निकल आते हैं, इसे गर्भ में लड़का होने का संकेत माना जाता है। इस दौरान महिला के स्वभाव में काफ़ी बदलाव आते हैं, महिला में चिड़चिड़ापन भी हो जाता है और उसके स्वभाव में भी काफ़ी परिवर्तन देखने को मिला है। पुरुषों जैसी हरकतें आ जाती हैं, या जैसे केला खाने का मन करता है, बैंगन, आलू, इन चीज़ों का खाने का मन करता है, तो आपको समझ जाना चाहिए। कुछ निशानियां इनमें से सही बैठती हैं और कुछ सही भी नहीं बैठती। ज़्यादातर जो है सत्तर अस्सी परसेंट सही बैठती हैं। जो निशानियां मैंने आपको बताई हैं, तो आप इन निशानियों से जानें और साथ ही खान पीन का विशेष ध्यान रखें। प्रतिदिन हरवंश पुराण पढ़ते रहें। दूध का, केसर वाले दूध का प्रयोग करना है और साथ ही नारियल का प्रयोग भी कर सकते हैं। नारियल जो आप ले आए उसे घिस लें, उसमें चीनी मिला लें या बूरा मिला लें और उसका आप प्रयोग करें तो इससे संतान हष्टपुष्ट होती है और गोरी होती है, सुंदर होती है और लड़के की भी प्राप्ति होती है। साथ ही पलाश का पत्ता, पलाश का कोमल पत्ता आप दूध में उबाल करके पीना प्रारंभ कर दें, उससे भी लड़का प्राप्ति का अच्छा योग माना बन जाता है। साथ ही अंकुरित चीजें, ये बहुत ही फायदेमंद होती हैं, थोड़ी सी ले लें, ज़्यादा ना ले लें, थोड़ी सी अंकुरित दालें खाना प्रारंभ कर दें तो इनसे बहुत ही अच्छा योग बन जाता है संतान प्राप्ति का। तो आप इन चीज़ों से जानें, अवश्य ही आपको संतान की प्राप्ति होगी। भगवान आपकी सभी मनोकामनाएँ पूरी करें। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो आप इसे जो है शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस मंत्र का जाप भी कर सकते हैं हम, ओम नमो भगवते आंजनेयाय महाबलाय स्वाहा। इस मंत्र की आहुतियां भी दे सकते हैं आप, इस मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। ये हनुमान जी का मंत्र है, इस मंत्र को पढ़ करके हनुमान जी के सामने फल रख करके आप केला का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही संतान गोपाल मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। तो बहुत सारी विधियां हैं, आप जरूर करें और एक नियम बांध लें, आपकी मनोकामना पूरी होगी।